हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो एक्जाम डिफ लर्निंग आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स आज हम लोग बाइलोजी क्लास 9 का चेप्टर 1 फंडमेंटल उनिट अफ लाइफ का पार्ट 8 करने वाले हैं तो आईए पहले हम लोग इस चेप्टर में देखते हैं कि हम लोग जो पार्ट 7 तक कर चुके हैं कितना टॉपिक कर चुके हैं और कितना और करना है तो देखिए फंडमेंटल उनिट अफ लाइफ सेल का यह टॉपिक है इसमें हम लोग यहां से इवेंट्स रिलेटर टू यहां तक और भी आगे टॉपिक तक हम लोग कर चुके हैं और आगे देखते हैं कि मिटोकॉंड्या प्लास्टिड्स प्लास्टिक की यहां तक हम लोग कर चुके हैं तर्म बचा इतना तीन टॉपिक निहां किलिए कर लेंगे उसके नेक्ट जो टॉपिक आएगा पार्ट-9 उसमें हम लोगनेमल सेल प्लांस तेकर लेंगे और उसके बाद जो आएगा शेल डिविजन एक और जो पार्ट नमर तेन आएगा उसमें शेल डिविजन और क्यूएक रिविजन भी हम लोग इस शेप्रेल का करनेंगे फिर multiple choice question भी करेंगे चाहिए आज का वीडियो शुरू करता हूँ और वैक्योल से शुरू करते हैं Class 9 Fundamental Unit of Life Part 8 वैक्योल तो सबसे पहले हम लोग आपे वैक्योल का definition जानेंगे वैक्योल होता क्या है उसे हम लोग समझेंगे First point है इसका वैक्योल सार Membrane bound for a storage of solid or liquid content वैक्योल Membrane bound होता है जैसे यह वैक्योल से है Circle type का इसके आगे एक मेंबरेन है यह जो है यह मेंबरेन बाउन है यह वैक्योल का यह storage के लिए जो solid liquid में storage होता है हम लोग के cell में वैक्योल से content करता है Next point है वैक्योल का वैक्योल साइज इन अनिमल सेल अनिमल सेल में छोटा होता है और प्लांट सेल में बड़ा होता है यह एनिमल सेल है यह एनिमल और यह प्लांट सेल है प्लांट सेल का यह वैक्योल से और यह अनिमल सेल का next point है इसका the central vacuoles of some plants cells may occupy 50 to 90% of the cell volume इसमें central vacuoles जो होता है friends plants में जो occupy करता है 50 to 90% 50 to 90% जो cell का volume होता है जो occupy करता है due to which nucleus and other cell organelles are pushed to the side क्योंकि जो nucleus होता है और फिर other cell organelles होता है जैसे mitochondria हो गया गोल्ली अप्रेटर्स हो गया लाइजोजोंस हो गया यह सब जितना भी है यह ही जो vacuoles को पुश्ट करते हैं तो इसका जो volume cell wall में होता है इंक्रीज कर जाता है vacuoles का volume in some plants में सभी में ने बोला जा रहा है आए अब नेक्स्ट टॉपिक है हम लोग का types of vacuoles types of vacuoles में हम लोग vacuoles का फोर टाप्स होता है first is sap vacuoles second है contractile vacuoles और third हम लोग का food vacuoles fourth is gas vacuoles तो इन चारों का हम लोग details में पढ़ने वाले हैं तो आए first से start करते हैं तो first vacuoles are sap vacuoles इसका first point है these are the most common types of vacuoles यह most जितना भी common vacuoles होता है जिसना भी vacuoles fourth work है यह सबसे common vacuoles है sap vacuoles they contain cell sap cell sap sap से ही पता चल दा है name से इसका कि यह sap को content करते है next point है the sap vacuoles bounded by membrane is called tonoplast जो sap vacuoles होता है friends वो bounded होता है cell membrane एक membrane से bound होता है उसे बोला जाता है tonoplast आपर लिख देता हूं tonoplast next point है these vacuoles store amino acids, sugar, various organic acids and some proteins sap vacuoles amino acids को contain करता है sugar को contain करता है various organic acids and proteins को भी content करता है next point हम रोका they provide tergity and rigidity to the plant cell and are also required absorption of water यह provide करता है cell को tergidity and rigidity plant cell को provide करता है required absorption जो water को absorb, plant cell को absorb करने का capacity होता है वो sap vacuoles में होता है next हम लोग का part है touch of vacuoles में contactile vacuoles उसे हम लोग पढ़ेंगे यह है contactile vacuoles इसका फर्स्टे पॉइंट एक ही पॉइंट है फ्रेंट्स इस ब्रेक्ट्स होते हैं इसका में जो function है contractile vacuoles का वो osmo regulation करते हैं water को maintain करते हैं जो salt balance unicellular organism में multicellular में नहीं फिर्फ unicellular unicellular होता है जिसमें only one cell होता है only one only one cell होते है उसमें उसे unicellular बोला जाता more than one cell उसे multicellular organism बोला जाता तो इसमें contactile vacuoles सिर्फ unicellular में पाया जाता और वो क्या content करता है उसमो regulation करते हैं और फिर balance salt of water को balance करते हैं like unicellular का example है paramosium amoeba अब third type of vacuoles हैं लोग का food vacuoles name सही common यह लग रहा है food vacuoles इसका first point है these vacuoles are found in some unicellular organism like amoeba and other protozoans यह भी जो होते है food vacuoles यह plant cell में होते हैं actually और यह जो food vacuoles होते हैं वो unicellular organism में ही पाया जाता है amoeba protozoans next point है इसका these vacuoles contain food particles ingested by the process of phagocytosis यह vacuoles होते है food को content नहीं से पता चल रहा है कि food vacuoles है तो यह food को ही content करते हैं और ingested food को करते है उस process का नाम है phagocytosis next point है these also contain digestive enzymes which digest the complex food particle into a small and simpler particle यह जो food vacuoles होते हैं friends digestive enzymes को भी content करते हैं जो कि digest करने में food को complex food जैसे होता है तो उसे एकदम simpler part में break करने के लिए food vacuoles work करता है अपना हम लोग का last topic मतलब last topic नहीं last type of vacuoles है वो gas vacuoles है इससे हम लोग पढ़ते हैं पहले इसका first point है यह जो होते हैं शिर्फ अकर मतलब प्रोकारियोट में ही शिर्फ पाय जाता है यह कारियोट सेल में नहीं पाय जाता है इसका second point है आप लोग फिजिक्स में पढ़ेंगे फ्रेंट्स की बायोंसी क्या होता है वह यहां पे दिया होगा है और इसका last point है they are not surrounded by any membrane gas vacuoles जो होता वह एक कोई भी membrane से surrounded नहीं होता जैसे कि यह gas vacuoles है कि इसमें कोई भी membrane नहीं होगा membrane less होते हैं यह क्या होता है membrane membrane less इसमें कोई भी membrane होता ही नहीं है अब आईए हम लोग fountain of vacuoles दखते हैं और यह आज का last topic reference function of vacuoles इसका first point है help in osmo regulation and excreation हम लोग पहले ही पर चुके हैं कि types of vacuoles में कि vacuoles जो होता osmo regulation कलता है और excreation कलते हैं help in a storage of number of tanks like salt, sugar, amino acid, organic acid, some protein यह भी हम लोग पर चुके हैं कि vacuoles जो होता है वो storage के लिए ना जाना जाता है help in a storage करता है cell में और यह क्या store करता है salt, sugar, amino acid, organic acid, some proteins को भी और third point है इसका they function as dump house of best product in plant cell dump house of the best product आनी कि जैसे कि कच्रा मतला जैसे पानी का एक होता है नाला टाइप का उसे dump house बोला जाता dump house जो best product को निकालता plant cell से वो vacuoles का work होता है और इसका four point जैते है it provides tergity and rigidity to plant cell यह provide क्या करते है tergity and rigidity fifth point है इसका maintain osmotic concentration of cytoplasm required for absorption of water in plant cell यह क्या maintain करता है osmotic concentration जो उसकी cytoplasm में required होता है और absorption of water जो plant cell में water का जो need होता है need of water जरूरत होता उसका जो वो vacuoles सी उसे में absorb करता है friends अगर आप लोग को इस तरह का नोफ साहिए clear में एकदम तो आप मेरे चैनल को subscribe कर ले उसमें description box में telegram group का link दे दिया हूँ वहां से आप लोग जूट सकतें मेरे group में और वहां पर साड़ा इस तरह का notes provide है friends आज के लिए इतना ही था मिलूंगा next video में तब तक के लिए बाइ जो भी इस वीडियो के देख रहे हैं वे इस वीडियो को like and share करें अगर आप लोग को इस तरह के वीडियो चाहते हैं तो exam deep learning को subscribe करें thank you watching for this video